Hello friends, welcome to BeinG Teacher. जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये प्रेस रिलीज़ जो है CTET के लिए जारी की गई है और 30 तारीख मतलब कल जारी की गई थी, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे। उससे पहले आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि इस पर आपको CTET, यूपी टेट या फिर जो other exams K V S and T G T, P T G, P G T के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनसे रिलेटेड आपको नोटिफिकेशंस, उससे रिलेटेड आपको अपडेट्स और जो भी अपकमिंग एग्जाम्स आएंगे मतलब शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, उस सभी चीज़ों का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है। तो आज की जो प्रेस रिलीज़ है ये किसके लिए है, इसके बारे में हम आज समझेंगे। देखिए इसमें क्या हो रहा है कि CTET को मतलब चेंज किया जा रहा है, मतलब जो CTET का जो क्वेश्चन ऑफ लेवल जो है, लेवल क्वेश्चंस का है, उनको चेंज किया जा रहा है। जो कंडक्ट है मतलब कैसे ऑफलाइन से ऑनलाइन होगा वो चेंज किया जा रहा है। जो इसका जो, जो CTET का जो लेवल था, जो थोड़ा सा इजी, वैसे भी टफ था लेकिन उसको और थोड़ा सा जो पहले ऑब्जेक्टिव था, फैक्ट फैक्चुअल था, ठीक है, अब उसको थोड़ा सा सब्जेक्टिव मतलब एक तरीके से मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट के आधार पर जो है क्वेश्चंस आपके आया करेंगे। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम आज समझेंगे कि ये कैसे क्या होगा और इसके क्या-क्या इसमें चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। देखिए उससे पहले हम जानते हैं कि देखिए आपको पता होगा कि जो यूपी टेट है, ठीक है, इसकी जो वैलिडिटी है पहले क्या होती थी, 7 या 5 वर्ष के लिए होती थी, 5 वर्ष के जो भी होता था, और जो CTET की वैलिडिटी है वो भी इसी की तरह होती थी, ठीक है। तो CTET ने मतलब CTET की जो वैलिडिटी जो, जो सर्टिफिकेट है उसको भी लाइफ टाइम कर दिया है और यूपी टेट की जो भी वैलिडिटी है उसको भी लाइफ टाइम कर दिया है, ठीक है, आप सभी को पता चल गया होगा। उसी की तरह अभी हम जो आप सभी लोग बी एड एम एड के एग्जाम्स दे रहे हैं या बी एड एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं, जो भी लोग देने जा रहे हैं, आप सभी के लिए इतने चेंजेस कम थे कि जो डेट एक्सटेंड हो रही थी, अभी बी एड एम एड की जो डेट एक्सटेंड हुई थी तो वो चेंजेस कम थे। और क्या मतलब जो अभी फिर से ये चेंजेस ला दिए गए हैं कि अब इसमें चेंजेस ये होगा, वैसे भी गवर्नमेंट जो ये है ये चेंजेस पे कुछ ज़्यादा ही फोकस कर रही है, मतलब कुछ ज़्यादा ही चेंजेस कर रही है, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग कर भी क्या सकते हैं, हम लोगों को भी उसी के अकॉर्डिंग चेंज होना होगा, जो भी मतलब जो चीज़ रिक्वायरमेंट हो रही है, ठीक है। तो इस प्रेस रिलीज में बेसिकली ये है कि इन्होंने ये कहा है कि जो टेट एग्ज़ाम है, ठीक है, या फिर जो CTET एग्ज़ाम है, ठीक है, वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 है उसके अकॉर्डिंग रहेगी, ठीक है। इसमें दिया है कि the national, national education policy 2020 has provided the holistic vision, ठीक है, फॉर एजुकेशन। तो इन्होंने होलिस्टिक विजन मतलब एक काफ़ी एक जो 2020 के जो 2021 की सेंचुरी की जो डिमांड है उसके अकॉर्डिंग ये टीचर्स को डेवलप बनाएंगे, टीचर्स को ये मतलब क्रिएट करेंगे एक तरीके से, उनके अंदर जो नॉलेज होगा वो उसी के आधार पर ये टीचर्स को लेंगे, ठीक है। इन्होंने ये कहा the N E O, the N E P मतलब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है उसकी जो डिजिटल लिटरेसी है और डिजिटल पेडागॉजी, पेडागॉगी है और यूज ऑफ टेक्नोलॉजी है, उन सभी चीज़ों के आधार पर, ठीक है, ये सी बी एस ई जो है committed to enhancing the quality of central teacher eligibility test in order to reflect its core purpose of attracting and filtering candidates with the aptitude and pas-, passion to enter the teaching profession. तो इनका ये कहना है कि मतलब अब हम कुछ क्वालिटीज़ जो है वो मतलब इंक्रीज़ कर रहे हैं, ठीक है, आपको उन क्वालिटीज़ को फुलफिल करना पड़ेगा, ठीक है, एलिजिबिलिटीज़ को, और उन क्वालिटी के आधार पर आपको जो है आपको CTET एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है।
CTET should reflect the core of critical competencies competencies uh, to enter the teaching professional and measures these uh, identified, ठीक है, with the fair degree of validity and reliability and fairness. तो इनका ये कहना है कि अब जो CTET है वो और थोड़ा सा जो है मतलब एक ट्रांसपेरेंसी के साथ में होगा, उसमें कुछ चीज़ें ऐड की जा रही हैं, ठीक है, आपकी कॉम्पिटेंसीज़ के अकॉर्डिंग आपकी जो टीचिंग एलिजिबिलिटी है उसको इम्प्रूव करने के साथ में, ठीक है। नेक्स्ट ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जो है नोटिफाइड उन्होंने किया है कि जो CTET का जो स्ट्रक्चर है वो जो है चेंज होगा, ठीक है। पहले क्या था कि फैक्चुअल वाइज चीज़ें बहुत पूछी जाती थी, मतलब अब जो होगा आप कॉन्सेप्चुअल चीज़ें पूछी जाएंगी, ठीक है। मतलब आपका अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है, मगर मगर मतलब जो है आपने CTET के जो सब्जेक्ट्स हैं, जो CTET के जो टॉपिक्स हैं, उनको अगर अच्छे से पढ़ा है, जो कि आपको BeinG Teacher में पढ़ाए जाएंगे, आप बिल्कुल परेशान मत होइए। CTET का जो नया सिलेबस आया है, मतलब जो नया ये पैटर्न आ रहा है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको इस पे BeinG Teacher पे आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है, जो भी जो भी स्ट्रक्चर्स चेंज हो रहे हैं, जो भी चीज़ें चेंज होंगी, वो सारी चीज़ें अपडेटेड आपको इसी चैनल पे मिलती रहेंगी, तो बिल्कुल परेशान मत होना। इसमें देखो ये क्या कह रहे हैं कि within the existing syllabus of CTET and structure of the question paper, ठीक है, जो मतलब अभी जो सिलेबस है इनका और जो स्ट्रक्चर है क्वेश्चन पेपर का, तो the question paper will develop to assess less to factual knowledge and more of conceptual understanding. देख लीजिए यहाँ पे जो था कि अब हम क्या करेंगे, जो फैक्चुअल नॉलेज है उसको हम कम करेंगे और जो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है हम उसको ऐड करेंगे, ठीक है। Applications, problem solving, reasoning and critical thinking, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्विंग, रीजनिंग और क्रिटिकल थिंकिंग को ये चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। द फोकस विल बी जो है, the focus will be assessing, assessing, um, assessing candidates understanding of teaching the subject that, uh, their pedagogic content knowledge, ठीक है। तो इनका ये कहना है कि आप जो, जो भी टीचिंग की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, अब उसको इंक्रीज करने जा रहे हैं, तो आपको जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है, जो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है, आपको उसको ढंग से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और there, their knowledge relevance of the subject in the school curriculum and other dimensions of teaching the subject such a pedagogic, uh, content knowledge that includes question assessing, planning of teaching learning experiences, strategic and develop, developing conceptual clarity, which is teaching learning aids and assessment methodological methodologics, uh, specific to the concept. तो इसमें इनका कहना है कि जितने भी डायमेंशंस हैं, जो भी चीज़ें मतलब टीचिंग में ज़रूरी होंगी, वो सारी चीज़ें आपका जो है कंटेंट नॉलेज, ठीक है, including question assessing, planning and teaching learning, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है इसमें चेंजेस होंगी। मतलब एक तरीके से आप एक अगर आसान भाषा में समझें तो CTET का जो हम लोग एम सी क्यूज़ वगैरह सॉल्व करके, मतलब प्रीवियस ईयर के और सॉल्व करके हम लोग जो CTET पास कर लेते थे, जो भी लोग CTET पास कर लेते थे, वो अब टाइम धीरे धीरे मतलब उसमें थोड़ा सा ये लेस करेंगे, ख़त्म नहीं करेंगे पूरी तरीके से। ऐसा नहीं कि आप अब आप यूपी जो CTET हैं उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं देखेंगे, तो ऐसा नहीं है। इनका यहाँ पे ये कहना है कि अब जो चीज़ें चेंज हो रही हैं, ठीक है, हम रट्टा मार वाली पढ़ाई नहीं करवाएंगे, मतलब रट्टा मार वाला जो हमारा CTET एग्जाम है वो नहीं करवाएंगे। अगर आपको बेसिक चीज़ें आती हैं, ठीक है, तभी आप CTET को क्वालिफाई करा पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने इतना बताया है। उसके बाद में कहा है कि details assessment framework, the measurable competencies, sample blueprints and sample questions will be released by the CBSE to enable aspiring candidate prepare to CTET exam. अब इन्होंने ये कह दिया कि देखिए जो हम चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है, उसके लिए हम जो ब्लूप्रिंट्स हैं और जो सैम्पल क्वेश्चंस पेपर हैं, जो सैम्पल्स की मतलब हम जो 2021 में जो एग्जाम्स होगा, देखिए CTET के एग्जाम्स कब होंगे और यूपी टेट के एग्जाम्स जो जुलाई अगस्त में होने वाले थे, अब वो दिसंबर तक मतलब उम्मीद की जा रही है और उसी के बाद ही शिक्षक भर्ती आएगी। तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि शिक्षक भर्ती कब आना है या पहले आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। CTET यूपी टेट दोनों एग्जाम्स होंगे, उसके बाद में शिक्षक भर्ती आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि जो भी हम चेंजेस कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम आपको सैम्पल क्वेश्चंस जो हैं वो प्रोवाइड करा देंगे, तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए, ठीक है। जो सीबीएसई है ये आपको CTET के जो सैम्पल क्वेश्चंस हैं वो प्रोवाइड करा देगा, ठीक है। फिर अब क्वेश्चन आता है कि क्या CTET एग्जाम ऑफलाइन होगा पहले की तरह? तो इन्होंने नोटिस नोटिफाई कर दिया है कि the that the next CTET exam will be conducting during December 2021 और जनवरी 2022 इन ऑनलाइन मोड, ठीक है। देखिए जो CTET का एग्जाम्स है वो आपका जनवरी 2022 या दिसंबर 2021 में ऑनलाइन मोड में कंडक्ट होगा। Will motivate the futuristic teaching teachers to become computer literate. मतलब इनका ये कहना है कि भाई uh, <laughs> इनका ये कहना है कि आप लोग जो हैं अभी इससे से मतलब अगर आप टीचिंग ऑनलाइन एग्जाम देंगे मतलब CTET का, तो इससे आपका जो कंप्यूटर लिटरेसी है, मतलब आप जो लिटरे जो आपको कंप्यूटर नॉलेज है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। ये कंप्यूटर नॉलेज बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। एक तरीके से आपको कैसे एग्जाम्स देना है ऑनलाइन मोड में, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे एक तरीके से एक छोटा सा यहाँ पे वो लोग ट्रायल करेंगे, ठीक है। इनका ये भी कहना है, मतलब एक तरीके से ये भी हो जाएगा कि जो बहुत सारे जो मतलब पेजेस जो कॉपी हैं, मतलब जो ये रद्दियाँ जो मतलब कॉपीज होती हैं, ये ख़राब नहीं होंगी, ये बर्बाद नहीं होंगे, पेजेस बर्बाद नहीं होंगे, ठीक है। It will also save huge paper wastage of account of printing of question papers and OMR sheets. तो यहाँ पे एक तरीके से ये चीज़ यहाँ पे उन्होंने सही की है, ठीक ठीक है, मतलब आप लोग क्वेश्चन पेपर सेव कर रहे हैं तो मतलब फिर मतलब यूपी टेट भी हो सकता है, यूपी टेट को भी ऑनलाइन मोड में लाया जाए, ठीक है। तो अभी तो फिलहाल सिर्फ CTET की बात की जा रही है, यूपी टेट की अभी कोई बात ऐसी नहीं है। अगर यूपी टेट की कोई बात होगी तो यूपी टेट को भी आपके बारे में बताया जाएगा कि ऐसा वो चेंज कर रहा है। अभी सिर्फ CTET के चेंज हो रहा है ऑनलाइन मोड में, ठीक है। एग्जाम दिसंबर और जनवरी में होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि online CTET examination complaints which strict COVID protocols would ensure not only safety but would facilitate a faster processing and declaration of result. The CBSE will set up facilitation centers in the district where the candidates will be provide free of cost facility of attending online mock test, ठीक है। तो इन्होंने ये बोला है कि जो सीबीएसई है वो फैसिलिटी मतलब जो सेंटर्स है वो बनाएगा जहाँ पे आपके एग्जाम्स होंगे और वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड कराएगा। मतलब अगर ये ऐसा कर रहे हैं तो अच्छी चीज़ है, मतलब अगर आपको ऑनलाइन जो है मतलब आपको प्रोवाइड कराया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब एक तरीके से मॉक टेस्ट, ठीक है। तो उन्होंने ये कहा है कि जो चेंजेस हो रहे हैं उससे पहले आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी जो भी आपके नियर बाई डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पे ये अचानक से चेंज कर रहे हैं, ये एक प्रिपरेशन के साथ में चेंज कर रहे हैं, ये प्रिपेयर हैं पूरी तरीके से कि हम पहले एक सैम्पल पेपर जारी करेंगे, ठीक है। सैम्पल क्वेश्चन पेपर जारी करने के बाद में हम जो है मतलब ऑनलाइन भी, क्योंकि पता है देखिए बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने जो पहली बार CTET का एग्ज़ाम देंगे, मतलब पहली बार लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे CTET का एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, वहाँ पे किसी भी डिस्ट्रिक्ट में। तो इसीलिए जानना, क्योंकि देखिए जो टीचर बनते हैं, जो टीचर बनने के लिए आप जो बीए या बीएससी जो भी करते हैं, ग्रेजुएशन करते हैं, ग्रेजुएशन के बाद में आप बीएड करते हैं, बीएड में मतलब बीएड के बाद में आप फिर डायरेक्ट CTET में जाते हैं, मतलब आप कभी भी वो जो भी बहुत ही जो गांव से आते हैं, हालांकि उनको नॉलेज है आज के टाइम में जो लैपटॉप्स बहुत जगह लैपटॉप्स फ्री में बांटे गए थे तो वो सभी को नॉलेज होगा, लेकिन बहुत से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने कभी लैपटॉप नहीं टच करा या कभी भी ऑनलाइन एग्जाम नहीं दिया है, ठीक है। तो उन लोगों के लिए ये जो सीबीएसई है ये क्या कर रहा है, ये facilitating facility facility of attending online mock test, मतलब ये जो है ये आपके जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट है उसको प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे देंगे, क्या होगा, फर्स्ट टाइम है तो सभी का फर्स्ट टाइम ही होता है कभी ना कभी, तो ये बिल्कुल सोचना नहीं है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने इन्होंने ये चीज़ें आपको बताने के लिए ये एक प्रेस नोटिस जारी की थी। फिर the details notification regarding schedules of submission of online application from the next examination CTET and dates examination will be issued separately in due course of time, ठीक है। तो इन्होंने ये बोला है कि जो अभी हमने प्रेस नोटिस जारी की है ये अभी के लिए इतना इनफ है और हमने आपको, ठीक है, तो इसके थ्रू अगर आप CTET है आपके पास CTET, तो आप राजस्थान में भी फॉर्म भर सकते हैं और यूपी में भी फॉर्म भर सकते हैं, मध्य प्रदेश में भी भर सकते हैं, छत्तीसगढ़, झारखंड, चंडीगढ़, अम्बाला, मतलब जहाँ पे भी आपकी जो लोकल लैंग्वेज अगर आपकी एग्जिस्ट करती है तो वहाँ पे आप मतलब फॉर्म भर सकते हैं। टेट में क्या होता है, टेट में आप पर्टिकुलर उसी स्टेट में फॉर्म भर सकते हैं, मतलब आपका सिर्फ यूपी टेट अगर क्वालिफाई है तो आप सिर्फ यूपी टेट के एग्जाम्स मतलब दे सकते हैं। यूपी टेट में अगर आप प्राइमरी हो गया, ठीक है, जूनियर लेवल हो गया, तो आप इनमें एग्जाम्स दे सकते हैं, ठीक है। तो स्टेट और यूपी टेट ये इसका रहता है। और वैलिडिटी इसको जो सर्टिफिकेट की है, जो मतलब जो क्वालिफाई जो वैलिडिटी है इसकी पूरे अब लाइफ टाइम हो गया है, तो परेशान नहीं होना है, आपको बस एक बार पास होना है और इसको ये सिर्फ क्वालिफाई एग्जाम होते हैं, मतलब इसमें कोई ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज की प्रेस रिलीज जो थी वो हमने आपको बता दी है, नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो भी हम आपको बताते रहेंगे। तो चलिए ध्यान रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।